हलो कृष्णा क्लास्स में आप सबका श्रागत है बच्चो आईए चलो चलते हैं जो थीपस स्टोरी हाफ लेसन हमारा रह गया था उसको पढ़ते हैं और इसको कम्प्लीट होने के बाद हम आपको कोश्चनस आंसर देंगे एंसे की वेस्ट और सॉट कोश्चनस ठीक है बच्चो चलो पढ़ाई करते हैं थोड़ा अनिल वाज असनी अनिल क्या कर रहा था शो रहा था एक बीम ऑफ मूनलाइट बीम मीश होती है किरड मूनलाइट मीश चंद्रमा की रोश्णी स्टैप ओबर मीश पढ़ रही थी बाल अनिल वाज उसे को चंद्रमा की रॉष्णी की एक एक किरड और शैक हो गया तो जो चंद्रमा से के लुदम और वोजिते थक confirm considering the situation and situation को consider कर रहा था situation को सोच रहा था समझ रहा था कि कैसे क्या करूँ पैसे कैसे निकालूँ चंदरमा की रोष्णी में मैं दिखाई न दे जाऊ ऐसा नो कि मैं चंदरमा की रोष्णी पड़ रही है मैं दिखाई दे रहा हूँ वो जग्या तो मुझे देख न ले तो considering the situation को समझ रहा था तो आगी चलेंगे इफ इफ आई टुक दा मनी यद मैं मनी को ले लेता हूँ मनी को चुरा लेता हूँ आई कुड कैच दा कैच दा 10-30 एक्सप्रेस टू लखनव तो मैं क्या कर लूँगा 10-30 पर जाने वाली जो लखनव जाने वाली एक्सप्रेस है ठीक है कैच मीस पकड लूँगा 10-30 एक्सप्रेस टू लखनव लखनव जाने वाली 10.1000 वाली ट्रेन को मैं पकड सकता हूँ यहसा सोचने लगा वो ठीक है Slipping Out of the Blanket Blanket means क्या होता है बच्छो कम्बल ठीक है Blanket means क्या होता है कम्बल तो Slipping Out Slipping means फिसल कर बाहर आ गया Slipping means फिसल कर Out means बाहर Of the Blanket means कम्बल कम्बल से बाहर निकल कर आ गया I crept up to the bed और मैं rank करके bed के पास चला गया क्रेप Creep की second form होती है Crap तो Crank करके में bed पर चला गया Anil was sleeping peacefully ठीक है और Anil क्या रहा था Sleeping में सो रहा था Peacefully में सान्थ पूरवग और Anil वह सान्थी के साथ सो रहा था Hidge Face बाहर चलियर उसका चहरा कलियर था और End Unlined और उसके चहरे पर कोई Lined नहीं थी मतलब कोई Lined बनी होती है Scratch पर गहरा होते हैं चहरे पर वो कुछ भी नहीं था बिल्कुल किलियर था Even I had more marks और more means अधिक marks means Chin On my face जबकि मेरे चहरे पर क्या है बहुत सारे marks से जो यह दभप मायन बर मोश्त बिश्कार्स मायन मेरे पर मोश्त का इसकार्स मस्त मेरे गहाऊ है जबकि मेरे उसका चहरा मून लाइट था जबकि मेरे मून लाइट में अधिक दिख रहा था माई हेंड स्लाइड अंडर दा मैटर्स मैंस मेरा हैंड स्लाइड मीश डालना अंडर मीश नीचे मैटर्स मीश गद्णे के मैट्रेस का मतलब है गर्दे सर्चिंग मीश ढूंडना और नोट्स मीश नोटों को मैंने अपने हाथ को गर्दे के नीचे डाला और उन नोटों को ढूंडा तीक है आगे चलेंगे भेन आई फाउंड देम भेन मीश जब आई मीश मैंने फाउंड मीश पा लिया या ढूंड दिया देम मीश उनको देम किसके लिए आया नोटों के लिए जब मुझे वो मिल गए आई ड्रॉ ड्रिव देम आउट बिदाउट इस साउंड ड्रिव आउट का मतलब है खीच ड्रॉ का मतलब होता खीचना और ड्रॉ की सेकंड फॉर्म ड्रिव देम मीश उनको देम किसके लिए आया नोटों के लिए बिदाउट मीश बिना साउंड मीश आवाज के जब वो मुझे मिल गए मनला उसने उसके रुप्यों को खको रहा तो जब उसे मिल गए तो उसने ब स्माईली साइडली एंड टर्ण ओन हिस साइड और वो टर्रं मिश मोडा ही साइड उसी की हो तुवार्स मीश मेरी हो थीकल वो कह रहा है अनिल नहीं उसी समय क्या की साइडली सोते समय और मेरी तरफ वो मुडा I was startled and quickly crowd out of the room यहां से दोवारा से समझेंगे ठीक है सब्सक्राव मीश सब्सक्राव तो सब्सक्राव थो फूर सब्सक्राव लच के या नोहर के या सरक के इसलिए क्राउल्ड सब्सकिया ठीक है वच्छा क्राउल्ड आउट ऑप दर रूम मेर कमरे से रेंग करके एकदम बहार आ गया आगे समझेंगे बैन आई वाज ओन दा रोड जब मैं रोड पर आ गया आई बिगेंट तूरन में भागने लगा ठ थी के लगा लगी लगे जो मैं आपको रूल पड़ाया किसमें ग्रामर जो मैं दे रहीएं हैं आपको उसमें मैंने बिगेंट आपको पड़ाया थेखो बही ही मॉड न अगया हैं ठीक है अई विगेंट तूरन में भागने लगा आई हैड दा नोड स एट माई बेस्ट औ और मेरे जो नोट्स थे, आई हेड में रखे था, नोट्स में सुनिनोट्टों को, कौन से नोट्स जो उसने चुरायते, एट माई वेस्ट, वेस्ट मीस होती है कमर, और मैंने अपनी कमर पर उन नोट्टों को रख लिया था, हेल्ड मीस, बांध लिया था इस्ट्रिंग मी इस डोरी से आप माई पाजामा पाजामा जानते हैं पाजामा पैंते हैं गाउं के लोग देखा है आपने तो भई तो वो कह रहा है कि मैं रोड पर आ गया और मैं भागने लगा और मैंने नोट्स को अपनी कमर पर बांध लिया और किस में बांध लिया पाजामे में एक डोरी से बांध लिया आए श्रोड डाउन टू दा बॉक एंड काउंटेड दा मनी आज स्लोड डाउन का मतला मैं भई ते दौड रहा था प्र दौड ते वह थोड़ा धीमे हो गया तो उसने अपनी दौड़ को शिलो कर लिया वो शिलो हो गया तो बॉक मीश चलना चलना शिलो हो गया एंड कांटेड मीश गिने नोट मीश नोटों को वह हो गया और उसने अपने नोटों को गिना तो 600 रुपीज थी क्या पचास-पचास के कितने नोट थे 600 रुपई थे ठीक है पचास-पचास के नोटों में 600 रुपई थे कितने रुपई थे 600 ध्यान रखेंगे MCQ में पूछा जा सकता है तो और नोट कितने कितने के थे 50-50 इसके 50-50 के 50 कि आइक कुड लाइक एन ओएल रिच अरवन फोरे फ्यक्ति की तरह एक दो सकता उन रुपईयों से में क्या कर सकता था ओयल रिच अरवन व्यक्ति की तरह अपना लाइफ काट सकता था ठीक है यह कौन सोच रहा है वह चोर सोच रहा है कौन से रुपयों से जो रुपय उसने चुराय थे कितने रुपय थे 600 रुपय थे और पचा-पचास के अगे चलेंगे बहन अए रिच्ट अए इस्टेशन आइ डिड़ नॉट स्टॉppर एड टिकेट ऑफ़स बहन मिस जब आइमीस में रीच्ट मिस पहुँचा से यह कूई टिकेट ऑफ़स पर मैंने अपने जीवन में कभी कोई टिकेट नहीं खरी दी इन माई लाइफ अपने जीवन में बट डेस्ट इस्टेट टूदा प्लेटफॉर्म डेस्ट मी सीधा चला गो डेस्ट का मतलब अच्छो जाने से ठीक है इस्टेट मी सीधा और प्लेटफॉर्म मी प्लेटफॉर्म और मिशी धा प्लेटकर्म चला गया गया don you guest लखनव express ती वह अ में moving out चल रही थी moving out का मतल़ में चल दी थी तो ट्रेन हैड इस्टिल टू पिक अप स्पीड और ट्रेन ने क्या कर ली पिक अप का मतलब पकड ली तो इस्पीड मीश गती ठीक है और ट्रेन ने अपनी गती पकड ली तो आगे चलेंगे इंड आई सुड हैव बिन एविल्टू जंप इनटू बन आफ लाज़, फाल गतलना गतलना। सर्मा गया परिशान हो गया ठीक है है जीटेट मीस होता है बच्छो सर्माना ठीक है हिचकना फॉर सम रीजन आई कैन नोट एक्सप्लेट तो कुछ रीजन्स हैं कुछ कारण हैं आई कैन इस एक्सप्लेट मैं उन्हें explain नहीं कर सकता, उनका burden नहीं कर सकता, explain मिस होता है बच्चो burden करना और region मिस करना और some मिस कुछ, तो क्यों hesitated हो गया, वो अपने regions को बता रहा, ठीक है, for some regions, कुछ regions I cannot explain, मैं उनको explain नहीं कर सकता, and I lost the chance to get away, और मैंने जाने का, क्या कर दिया, chance खो दिया, lost मिस खो दिया, chance मिस मौका, to get away मिस भाग जाने का, और मैंने वहाँ से बच निकलने का मौका खो दिया, ठीक है बच्चो आगे चलेंगे, when the train had gone, when मिस, जब train had gone मिस, चली गई, जब train चली गई, I found myself standing alone on the deserted platform, I found मिस, I miss मैंने found मिस पाया, अपने आपको, myself मिस, अपने आपको, standing मिस खड़ा हुए, alone मिस अकेला, on the deserted platform, desertate का मतलब क्या होता है, बच्चो डेजट मिस होता, रेगिस था, और यहां desertate platform का मतलब है, जहां पर कोई नहीं रहा, केबल वो अकेला था, ठीक है, ट्रेंड चली गई थी, सब लोग चले गई, तो अकेला रहाए, इसलिए desertate platform, यहां पर कोई नहीं हो, बीरान हो, ठीक है, तो तब फिर से देखेंगे इस line को, तो वेन दा ट्रेंड हैड गॉन, जब ट्रेंड चली गई, तो आई फांड माइसेल्फ इस्टेंडिंग एलॉन, on the deserted platform, तो मैंने अपने आपको deserted platform पर, अकेला खड़ा हुआ पाया, मतलब वो अकेला खड़ा रहे गया, I had no idea where to spend the night, मुझे कोई idea नहीं था, मुझे कोई idea नहीं था, भेर मिस, कहां, to spend मिस बिताए, night मिस राथ, उसे कोई भी idea नहीं था, कि वो राथ कहां बिताए, अब उसे समझ में नहीं आ रहा था, कि वो राथ कहां बिताए, क्या करें, तो I had no friends, मेरा कोई friends भी नहीं था, no means नहीं, friends means myth, believing that friends were more troubled than help, believing means विश्वास करना, जिस पर विश्वास किया जा सके, मेरा कोई ऐसा मित्र भी नहीं था, जिस पर विश्वास किया जा सके, और that, that के friends were more troubled than help, तो friends क्या करते हैं, help से जादा trouble देते हैं, friends more trouble, अधिक कष्टकारी होते हैं than help, मिस मदद से, मदद से जादा कष्ट देते हैं, ऐसी उसकी सोच थी, ठीक है, तो आगे चलेंगे, and I did not want to make anyone curious by staying at one of the small hotel, ठीक है, तो थोड़ा सा समझेंगे, and I did not want to make anyone curious, तो I did not want, मैं नहीं चाहता था, make बनाना, anyone means curious by staying at one of the small hotel, near the station, station के पास रुक करके, किसी होटल में में, अपने आपको रुक करके, किसी को भी अपने प्रत, मतलब के मुझे पर कोई शक करे, ठीक है, make anyone miss किसी व्यक्ति को, curious miss, जिग्याशू, by staying miss रुक कर, curious miss, जिग्याशू, staying miss रुक कर, small hotel miss, किसी भी छोटे से होटल में, near the station, station के पास, ठीक है, तो आगे चलेंगे बच्चो, the only person, एक व्यक्ति है, I knew में जानता हूँ, really belle, but the man I had robbed, केवल एक व्यक्ति है, new miss, जानता हूँ, really miss वास्ता में, belle miss अच्चे से, बाज ए इसमाल, बाज दा मैं, उस आदमी को, I had robbed, जिसे मैंने लूट लिया है, only person, I knew really belle, but the man I had robbed, में एक ही केवल व्यक्ति है, बास्ता में, जिसे मैं बहुत अच्चे से जानता हूँ, जिसे मैंने लूट लिया है, वो कौन था, किस की चर्चा कर रहा है वो, चोर कर रहा है, अनिल की चर्चा, ठीक है, तो वो ही कह रहा है, अब मैं तो इस सेहर में केवल एक ही व्यक्ति को जानता हूँ, जिसे मैंने लूट लिया है, मतलब, लीविंग दा स्टेशन, स्टेशन को छोड़ कर, आई बॉक्ड स्लोली थ्रोदा बाजार, लीविंग दा स्टेशन, स्टेशन को छोड़ कर, लीविंग मीश छोड़ कर, ठीक है, आई बॉक्ड मीश चल दिया, स्लोली मीश दीरे से, थ्रो था बाजार बाजार से होकर थ्रो का मतलब क्या होता है से होकर इस्टेशन को छोड़ कर मैं बाजार से होकर चल दिया आगे चलेंगे In my short career As a thief I had made a study of man's face When they had lost their goods In my short career अपने छोटे से केरियर में As a thief चोर के रूप में चोर के रूप में अपने छोटे से केरियर में I had made a study of man's face मैंने आदमियों के चैरे को पढ़ा है समझा है Study की है उनके चैरे Study man's faces क्या किया है Man's faces की study की है When they had lost their goods When means जब They had lost वेखो देते हैं Their goods अपना सामान Greedy man showed fear breakdown saw fear аньpe जबने छीज खो देता है तो उसके क्या हो जाता भाई हो जाता है अधर हो जाता है और Rich man इंगर और धनी आदमियों गुष्णान देखाता है मतलत किसी व्यक्ती की कोई चीज खो जाए वो अब कौन कह रहा है चोर ये कह रहा है कि अपने छोटे से चोर के रूप में जो मेरा चोटा सा केरियर है उसमें मैंने लोगों के चेहरों को पढ़ा है समझाए अध्यन किया उनके चेहरों का और वो क्या वता रहा है कि ग्रीडी मैन लालची व्यक्ति जे ग्रीडी ये लि दिखाता है लोगों को rich man, so, manfare, anger और धनी आदमी क्या दिखाता है anger दिखाता है, we vision आदमी प्ूर मैन Ö morse- acceptance और पूर मैन क्या करता है गरीब पूर मैन अятсяप्टेंश, acceptance भी होता ही एफच्योग स्विक्रति प्ूर कुर मैन होता है बो अपने खुटने को स्विकार कर लेता है अपना खोना स्विकार कर लेता है अब वो क्या जो तिस लेकिन मैं अनिल के चहरे को जानता हूँ ठीक है बट मिस लेकिन I knew मैं जानता था that अनिल's face, अनिल's के face को भेन he discovered the theft, फिर से देखेंगे भेन he discovered the theft, he would show only a touch of sadness भेन मिस जब, he discovered, वोग डिसकवर्ड करेगा मतलब उसे पता चलेगा theft मिस चोरी के बारे में, जब उसे theft के बारे में पता चलेगा चोरी के बारे में पता चलेगा, would show only a touch of sadness उसे थोड़ा सा दुख होगा, क्या होगा, only a touch of sadness ठीक है, so miss दिखाई देगा, उसके चेरे पर थोड़ा सा दुख दिखाई देगा not for the loss of money, loss of money का दुख नहीं होगा उसको not miss नहीं, for the loss miss खोने का, money miss money को money को खोने का loss नहीं होगा उसको, but for the loss of trust लेकिन उसे बिश्वास खोने का क्या होगा, दुख होगा मतलब उसे ये दुख नहीं होगा, कि मेरा money उसने चुरा लिया, मुझे खो गया मेरा money, लेकिन उसे दुख इस बात का होगा, कि मैंने आज विश्वास खो दिया है, जिस पर मैं बहुत विश्वास करता था, जो मेरे लिए खाना बनाता था, जिसको में अपने घर की चाविया भी सब दे रेता था, उस विश्वास को खोने का होँ से बहुत दुख होगा, आगे चलेंगे बच्चो I found myself in the meidon and sat down on the bench, I found, found means पाया, myself means अपने आपको मैदान में, sat down means बैठ गया on the bench means bench पर, मैंने अपने आपको मैदान में पाया मतलब मैं मैदान में पहुंच गया और एक bench पर बैठ गया, the night means रात, किली means थंडी थी, ठीक है, रात थंडी थी, it was early November, November का प्रारम्मिक महिना था, and a light drizzle, drizzle and added to my discomfort, light means हलकी, और ड्रजल means बूंदा बांदी, ठीक है, हलकी बूंदा बांदी ने added means बढ़ा दी, my discomfort मेरी परेशानी, हलकी सी बूंदा बांदी ने मेरी परेशानी को और बढ़ा दिया, soon it was raining quite heavily, soon means सीख्र, raining means बरसा होने लगी quite heavily, heavily means और जोर से, और सीख्र ही और तेजी से बरसा होने लगी, माई shirt, मेरी shirt, माई pajama, ठीक है, पाजामा जानते होंगे कहों के लोग पहनते हैं, इस टक मीज चिपक गया, माई skin मीज मेरी skin से, मेरी shirt और मेरा pajama, मेरे skin से चिपक गया, and cold wind below the rain across my face, और ठंडी हवा, cold wind मीज ठंडी हवा, rain below मीज चल रही थी, rain across मीज लग रही थी, शेट पवेरे चहरे पर लग रही थी ठीकैं बज्णो आगे चलेंगे कि पूराइब सीगला के इसमय खूला और कि या यह में आइश टूह सीमय करेंगा दल दून हीरा क्वक ते Кोक नके भी diarrhea सारा रखिशॖ में चलकुर में या र कीविव दल यहां को अनुवर हमै। था भही पर वाजार में यहां पर घड़ी लगी होती है जो समय बताती है तो उसी क्लॉक टॉबर पर वो सेंटर में सेल्टर पर बैठ गया ठीक है दा क्लॉक शोड मिड़नाइट गड़ी में आदी रात का समय हो रहा था अदी रात मतला 12 बज़े का समय लगा आई फेल्ट फॉर डा नोट्स मेंने अपने नोट्स नोट्स का मतला नोट्स का मतला रुपय को नोट्स का आगया ठीक है एक नोट होता है तो नोट कह देते हैं मैंने अपने नोट को felt किया देबर dramp dramp from the rain dramp का मतलब है वच्छो थोड़ा सा गीले हो जाना ठीक है dramp from the rain वो भरसा से थोड़े गीले हो गई थे आगे चलेंगे अनिल्स मनी अब वो क्या अनिल्स के बारे में हम लोग कोई काम करतो जाते हैं excitement में बट उसके बाद में पश्चाताब होता है in the morning सुभह में he would probably have given me probably me शंभवत है मी मी मुझको 2 और 3 रूपीज 2-3 रूपे वो मुझे संभवत है देता to go to the cinema cinema जाने के लिए ठीक है go to cinema cinema जाने के लिए ठीक है अब वो सोच रहा है क्या सोच रहा है सुभह को वो संभवत है अब अस ही मुझको 2-3 रूपे देता कहां जाने के लिए cinema जाने के लिए बट लेकिन now I had it all लेकिन वो सब अब मेरे पास है कौन कह रहा है चोर कह रहा है वो इत्थी young boy I could not cook his meal मैं उसका खाना भी नहीं पका सकता I could not cook his meal meal में बोजन होता है ठीक है run to the bazar to learn to write whole sentence anymore और मैं बाजार भी नहीं जा सकता जैसा कि उसके लिए वो खाना पकाता था बाजार जाता था और नाम लिखना सीखता था और पूरा sentence लिखना सीखता था ठीक है तो वो सब बाते वो सोच रहा है कौन सोच रहा है चोर सोच रहा है I could not cook his meal उसका बोजन भी नहीं पका सकता run to the bazar run to the bazar anymore और अधिक भी कुछ नहीं सीख सकता अब उसे पश्टाता हो रहा है कि मैं अब क्या करूँगा उसे पढ़ना सिकाता था बाग के लिखना सिकाता था उसका नाम लिखना सिकाता था जोड गटाए सिकाता था अब वो कह रहा है अब मैं क्या कर सकता हो घाना भी बनाना नहीं सीख सकता बजार भी नहीं जा सकता और sentence को लिखना भी नहीं सीखता कुछ भी नहीं सीख सकता तो अब वो यह कह रहा है I had forgotten about them in the excitement of the theft I had forgotten मैं भूल गया था forgotten means भूल गया about them, इनके बारे में in the excitement means uttasia ना of the theft means चोरी में चोरी की uttasia uttasia में ये सब बाते भूल गया था कौन सी सब बाते भूल गया था उसके लिए खाना बनाना वो मुझे खाना बनाना शिकाता है वो मुझे मेरा नाम लिखना सिखाता है, वो मुझे जोड गटाई सिखाता है, ठीक है, यह सब भूल गया था, तो वो कह रहा है, I had forgotten about them in the excitement of the tap, में चोरी के excitement में यह सब बातें भूल गया था, whole sentence और पूरा sentence, यह लिखना नहीं सिख सकता, ठीक है, I knew could band, could banday bring me more than a few hundred rupees, I knew, मै जानता हूँ, could banday, banday means किसी दिन bring means ला सकता था, मैं more means अधिक than a few hundred rupees, और मैं पढ़ लिखकर किसी दिन in few hundred से भी अधिक ला सकता था, कमा सकता था, ठीक है, यह सब बातें उसके mind में आ रही है, ठीक है, it was a simple matter to steal, श्टील, चोरी करना तो एक simple matter होता है, साधरण सी बात होती है, simple matter, to steal means चोराना, चोरी करना तो एक simple matter होता है, but sometime, कभी-कभी, just as simple to be coach, इससे भी आसान होता है, to be coach पकड़े जाना, लेकिन कभी-कभी इससे भी आसान होता है, पकड़े जाना, but to be a really big man, लेकिन बास्तम में बड़ा आदमी होना, बी मीस होना या बनना, रियली मीस बास्तम में बिग मेन मीस बड़ा आदमी, कलेवर मीस चतुर, रेस्पेक्टेड मीस सम्मानी मेन, ठीक है, सम्मानी ब्यक्ति बनना, बास्तम में चतुर और सम्मानी ब्यक्ति बनना, वाज सम्थिंग एल्स, कुछ और ह भी होता है अब वही क्या कह रहा है चोरी करना बहुत आसान होता है और इससे भी अधिक पकड़े जाना और आसान होता है लेकिन बास्तम में एक चतुर रेस्पेक्टेविल बनना एक अलग बात होती है यह सब बातें वह सोच रहा है ठीक है आगे चलेंगे I should go back to anil मैं क्या करूंगा अनिल के पास जाऊंगा बापस अनिल के पास जाऊंगा I told myself और मैं अपने बारे में बताऊंगा I miss मैं go back go back मतलब पुन्हें बापस जाना ठीक है I told told miss बताना myself miss अपने बारे में if only to learn to read and write और मैं क्या करूंगा only learn मुझे सीखना है read means पढ़ना और लिखना मुझे सिर्प क्या करना है पढ़ना और लिखना सीखना है मुझे चूरी नहीं करने ही वह सोच रहा है ठीक है मैं पुन्हें बापस अनल के पास जाऊंगा और मैं उसे सब बात बताऊंगा मुझे तो सिर्प पढ़ना और लिखना शीखना है हाँ आगे चलेंगे I hurried back to the room feeling very nervous ठीक है I hurried back हरी का मतलब होता जल्दी करना back में मैं जल्दी से बापस कमरे पर गया ठीक है ठोड़ा सा तब गया hurried back ठीक है मैं जल्दी से कमरे पर बापस गया feeling मी feeling एसास करते हुए nervousness nervousness फील करते हुए अपने आपको बहुत कमजोर फील अंदर से बहुत बीक फील करता हुए मैं जल्दी से कमरे पर गया for क्योंकि it is much easier to steal something than to return to unducted it was much easier much means अधिक easier means आसान होता है क्या होता आसान still means चुराना ठीक है something than to return it इसे inducted जहाँ पर यह जैसा था inducted का मतलब जहाँ जैसा रखा था बहाँ बैसा ही उसे बापस करना बहुत कठेन होता है चुराना तो बहुत आसान होता है लेकिन उसे बापस करना बहुत कठेन होता है तो आगे चलेंगे I opened that door quietly और मैंणे चुपचाप से सांती से quietly opened means खोला quietly means चुपचाप से सांती से मैंने चुपचाप से सांती से दरवाज़ा खोला then I stood in the doorway और मैं दरवे पर खड़ा हो गया इस्टुप मिप खड़ा हो गया दरवाजे के राश्ते पर और मैं दरवाजे पर दरवाजे पर खड़ा हो गया in clouded moonlight moonlight थी clouded बादलों में चंदर्मा की रोशनी थी clouded moonlight में मैं दरवाजे पर खड़ा हो गया अनिल बाज still asleep अभी भी asleep में सो रहा था अनिल अभी भी सो रहा था I craft to the head of the bed और मैं rank करके craft means rank करके to the head of the bed bed के सिराने की तरफ गया head means sir की तरफ, bed means बिस्तर के बिस्तर के sir की तरफ गया and my hand came up with the notes मैं अपने हाथ को अपने notes की तरफ note पर ले गया my hand means मेरा हाथ came up means आया with notes notes के साथ नोट्स के साथ मैं अपने हाथ को ले गया I felt his breath on my hand मैंने उसकी सांसों को अपने हाथ पर एहसास किया कि वो अधेरे में तो टटोला टटाली कर रहा था तो उसे ऐसा लगा कि अनिल यहीं कहीं सांस ले रहा है तो उसने अपने, he felt, उसने एहसास किया breathe me सांस का on my hand अपने हाथ पर मैंने अपने हाथ पर, hand पर उसकी सांस को ऐसा feel किया I remained still for a minute मैं वहीं के वहीं एक मिनट के लिए चुपचाप खड़ा रहा then my hand found the age of the matters then means तब my hand means मेरा हाथ found means पहुँच गया age means किनारे पर matter means गद्दे के तब मेरा हाथ गद्दे के किनारे पर पहुँच गया and slipped under it with the notes और मैंने क्या किया notes के साथ इसके अंदर slip कर दिया अपना हाथ अंदर घूश दिया slipped means अंदर डाल दिया underneath नीचे the notes with the notes notes के साथ मैंने अपना हाथ उसके अंदर कर दिया ठीक है बच्चो आगे चलेंगे थोड़ा सा I walk up late next morning to find मतला उसने क्या किया अपना हाथ अंदर डाल करके उस notes को mattress के कद्दे के नीचे रख दिया I walk up sorry I walk late next morning to find that Anil had already made the tea I walk walk means जागा ठीक है next morning means अगली शुबह और late means देर से मैं अगली शुबह देर से जागा I walk late next morning to find that Anil had already made the tea क्या मैं अगली सुबह थोड़ा देर से जागा और find walk means जागा next morning मैं अगली सुबह find miss पाया कि Anil had already made Anil ने already tea बना ली थी मतलब वो जागा तब तक Anil ने उस चाय बना ली थी वैसे कौन बनाता था वही लड़का बनाता था Anil के लिए बट वो देर से जागा क्योंको रात वर दर दर भाग तारा station बना तो वो देर से जागा तब तक Anil इतना अच्छा था कि उसने उसको नहीं जगाया कि उसने खुद ही चाय बना ली थी He stretched out his hand towards me He stretched उसने बढ़ाए Stretched out का मतला उसने बढ़ाए His hand अपना हाथ towards me की और मीमी स्मेरे उसने अपना हाथ मेरी और बढ़ाया देर वाजे 50 रुपी notes between in his fingers देर वाजे 15 रुपी note कितना पचास का note उसकी उंगलियों के बीच में था मतला उसने हाथ मेरी तरफ यह बढ़ाया और उन हाथ की जो उंगलियां थी हाथ की जो उंगलियां थी उन उंगलियों के बीच में एक 50 का note था My heart sank मेरा हिरदर डूड गया मतला उसे डर लग गया I thought मैंने सोचा I had been discovered अब मैं क्या हो गया discovered हो गया मेरी चोरी पकड़ी गई I thought मैंने सोचा I had been discovered मैं discovered हो गया discovered का मतला मेरी चोरी पकड़ी गई I made one I made some money yesterday ठीक है मैंने कुछ मनी कल लिया था मतला मैंने कुछ मनी कल कमाया था यह लिया था ठीक है He exclaimed ठीक है उसने ऐसा बताया Now you will be paid regularly अम्मे क्या करूँगा तुम्हे रोज आना regularly paid means paid करूँगा regularly means प्रत दिन अम्मे क्या करूँगा प्रत दिन तुम्हे pay किया करूँगा तुमारी तनखा तुम्हें दिया करूँगा ठीक है आगे चलेंगे My spirit rose इससे मेरी आत्मा रोज कर गई मतला प्रफुलित हो गई रोज का मतला जाग जाना Rise की सेकंड फॉर्म है रोज मेरी मेरी आत्मा रोज कर गई जाग गई क्योंकि उसने ये कहता उसे तो पहले ही डर लगा कि उसने पचास का नोट मेरी तरफ पढ़ाया तो उसे लगा कि आप तो मैं पकड़ गया मुझे लगता है मेरी चोरी पकड़ गया कुछ कह रहा है उससे उससे उठके उसने पहले चाय बना ली थी उसे लगा कि मैं पकड़ा गया लेकिन जब उसने ये कहा कि मुझे कल कुछ रुपए मिले हैं कमाई है मैंने ऐसा उसने कहा और मैं तो मैं क्या करूँगा रेगुलर्ली पे किया करूँगा ठीक है तो बट भेन आई तुक दा नोट जब मैंने नोट को लिया आई शोव इट वाज इस्टिल बैट फ्रॉम देट नाइट रेन तो आई शोव मैंने देखा इट वाज इस्टिल बैट यह अभी भी गीला था फ्रॉम नाइट फाल ठीक है नाइट फाल से रात की बरसा से यह अभी भी गीला था ऊदेट उसने कहा कि आज मैं तुम्हें सेंटेश लिखना सुखाऊंगा श्टार्ट करेंगे वी शेल हम स्टार्ट करेंगे रातिंग मीस लिखना सेंटंस मीस भाग आज हम सेंटेंस लिखना सेंटेंस मी स्पाके थी लब वो ऐसा उसे फील हो रहा था वो जान गया कि उसने उसकी आँखों से ऐसा लग रहा था इसने कुछ भी नहीं जाना है उसकी चोरी के बारे में आई इसमाइल में मुस्कराया एड अनिल्स in my most appealing way और मैं अनिल की तरफ देख करके अपनी most appealing way बहुती अत्यधिक अट्रक्टिव तरीके से में उसकी तरफ मुस्कराया and the smile came by itself यह जो smile आई थी वो अपने आप हरदय से आई थी without any effort बिना किसी प्रयास के जैसे एक होती है दिखावटी हसी दिखावटी होती है ना जान भूज के smile करते हैं और एक होता है automatically दिल से निकलती है किसी के लिए जब सम्मान जागरेत होता है ठीक है तो इसमाइल के मिस आई इटसेल्फ मिस अपने आप without any effort अफ़र्ट मिस क्या होता है प्रयास तो यह जो इसमाइल आई बिना किसी प्रयास के आई ठीक है बच्चो इस तरह से आपका या यह लेसन कंप्लीट हो चुका है अब इस लेसन के में आपको mcq और short answer type questions भी डालूँगी बच्चो मुझे उम्मीद है इक लेसन आपको समझ में आया होगा ठैंक यू धन्यवाद